हेलो बच्चों, मैं हूं अजय सर, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में welcome है। आज हम क्लास सेवन से न्यू चैप्टर चैप्टर 14 स्टार्ट करेंगे, जो कि है आपका Ratio and Proportion। तो पहले कुछ यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो आपको पता होने चाहिए। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या है, ratio is a comparison, comparison between two और more quantities of the same kind. तो जो रेशियो रहता है वो एक्चुअली में कंपेरिजन करते हैं हम रेशियो से, किसके बीच करते हैं, जो सेम क्वांटिटीज़ होते हैं उनके उनके बीच में। जैसे एग्जांपल से समझते हैं, जैसे यहाँ पे, और रेशियो को आपको मालूम है ऐसे टू डॉट से डिनोट करते हैं, या ऐसे ए रेशियो बी, इसको रीड करेंगे ए रेशियो बी, और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए अपॉन बी, ठीक है। ए रेशियो बी को ही हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए अपॉन बी। और देखिए यहाँ पे बोला गया है क्वांटिटीज़ जो हैं वो सेम होने चाहिए, मतलब कि देखिए आपका ये है वन मिनट है, तो आपका जो सेकेंड क्वांटिटीज़ होगा वो भी आपका मिनट में होगा, ठीक है। जैसे कि फाइव मिनट्स, तो वन मिनट्स और फाइव मिनट्स इनमें जो क्वांटिटीज़ हैं या ये जो इनके जो यूनिट्स हैं वो सेम है, तो इनके इनके बीच हम कंपेयर कर सकते हैं। बट यहीं पे कुछ क्वेश्चन कुछ ऐसे रहता, वन मिनट रेशियो वन आवर, तो देखिए यहाँ पे आपका जो यूनिट है वो तो मिनट में है, बट यहाँ पे आवर्स में, तो इनकी जो क्वांटिटीज़ है वो सेम नहीं है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको किसी ना किसी एक को चेंज कर देना पड़ेगा, चाहे आप मिनट को आवर्स में चेंज कर दो या इस आवर्स को मिनट में चेंज कर दो। तो इसको चेंज करना ज़्यादा ईजी आपको मालूम है, वन आवर इक्वल्स टू होता है आपका सिक्सटी, सिक्सटी मिनट्स के। तो इसको आप जब सेम क्वांटिटीज़ में जब चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा one minute is equals to sixty minutes. अब ये दोनों का जो क्वांटिटीज़ है वो सेम हो गया, तो ये अब रेशियो में चेंज हो गया। तो आपको करना क्या रहेगा, जो भी यहाँ पे आपका यूनिट्स रहेंगे या क्वांटिटीज़ रहेंगे वो देखना है आपका सेम होना चाहिए। जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, आपका ये five gram and seven K G, five gram ratio seven K G. तो यहाँ पे देखिए ये तो आपका फर्स्ट वाला ग्राम है बट सेकेंड वाला के जी है। तो आप क्या करना है, इस के जी को ग्राम में चेंज कर लेना। अब आपको मालूम है वन के जी इज इक्वल्स टू होता है वन थाउजेंड ग्राम के, तो सेवन के जी इज इक्वल्स टू हो जाएगा आपका सेवन थाउजेंड ग्राम्स के। तब इसका रेशियो हो जाएगा आपका five gram ratio seven thousand gram. तो ये आपका सेम सेम क्वांटिटीज में हो जाएगा। फिर देखिए आप, आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों उसमें आप देखते हैं। तो नेक्स्ट आपका पॉइंट क्या है, if two pair of ratio equivalent, equivalent means एक जैसे या एक समान, then they are said to be in proportion. जब आपके जैसे A ratio B and C ratio D, ये टू पेयर ऑफ रेशियो है। जब ये इक्विवेलेंट होंगे मतलब एक दूसरे के इक्वल होंगे, इसका वैल्यू और इसका वैल्यू जब आपस में इक्वल होगा तब इनके ये जो है, ये जो फोर जो क्वांटिटीज हैं ये एक्चुअली में प्रोपोर्शनल कहलाएंगे और प्रोपोर्शनल को हम ऐसे फोर डॉट से डिनोट करते हैं। ठीक है बच्चों, या इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए अपॉन बी और प्रोपोर्शनल का साइन इक्वल के साइन में चेंज हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सी अपॉन डी। ठीक है, जब आपका ये फर्स्ट क्वांटिटी फर्स्ट पेयर और सेकेंड पेयर दोनों ही इक्वल होंगे तब इस पूरे क्वांटिटीज को हम क्या कहेंगे, प्रोपोर्शनल कहेंगे, यहाँ पे लिखा गया है। ठीक है, अब इसी में आगे देखते हैं आप, if A ratio B proportional C ratio D, इसको रीड करेंगे, इसको प्रोपोर्शनल रीड करेंगे, A ratio B proportional C ratio D, then देखिए अब यहाँ पे बी और आपका सी के बारे में बात हुआ जा रहा है, ये बी और ये सी, ये जो टर्म्स हैं इसके इंटरनल पार्ट में है ना, ठीक है, या मिडिल पार्ट में भी है, ऐसे भी कह सकते हैं। Then B and C are known as mean, mean means middle, क्योंकि ये मिडिल टर्म्स में है। एंड बी और जो सी है उसको हम मीन कहेंगे या आप कह सकते हैं मिडिल, मिडिल में है। ठीक है, फॉर्मूला बनेगा यहाँ से जो कि नीचे लिखा गया है, इसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। और नेक्स्ट है आपका A and D are known as extreme. Extreme, extreme means जो आउटर पार्ट में होंगे उसको कहेंगे एक्सट्रीम, और जो इंटरनल या मिडिल पार्ट में होंगे उसको मीन या मिडिल कहेंगे। और जो आउटर पार्ट में देखें ए और जो डी है वो आउटर पार्ट में है इसके, तो उसको कहेंगे हम एक्सट्रीम्स या आउटर कहेंगे। और बी और जो सी है वो आपके इंटरनल पार्ट में है या मिडिल पार्ट में है, तो उसको आप मीन या मिडिल के नाम से कहेंगे। ठीक है, तो देखिए फिर इसी से एक फॉर्मूला बनेगा, ये फॉर्मूला आपके क्वेश्चंस में अप्लाई होगा। तो देखिए product of mean is equals to product of extreme, इसको ऐसे भी रीड कर सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ मिडिल टर्म्स, क्योंकि मीन को हम मिडिल टर्म्स भी कह सकते हैं, और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम को हम प्रोडक्ट ऑफ आउटर टर्म्स के भी नाम से हम जानते हैं। ठीक है बच्चों, तो मीन को हम मिडिल टर्म्स और एक्सट्रीम को हम आउटर टर्म्स कह सकते हैं। तो ये आपका एक फॉर्मूला है और ये जो है वो एक्सरसाइज 14.1 के क्वेश्चन में अप्लाई होगा ये वाला फॉर्मूला। ठीक है, तो इसी से हम अब आगे का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बच्चों। आइए बच्चों एक्सरसाइज 14.1 से हम फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Apply the rule of proportion and say which of the given statement are true and why. आपको प्रोपोर्शनल का रूल अप्लाई करना है और आपको बताना है इनमें से कौन-कौन से जो क्वेश्चन है, ये जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है। देखिए आपके जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें टोटल 1 से लेकर 12 तक के क्वेश्चन, तो हमने यहाँ पे टोटल 6 क्वेश्चन लिए हैं, बाकी के आपको बनाने रहेंगे। तो इसको बच्चों आप लोग अच्छे से समझ लो, तो बाकी के जो क्वेश्चन है उसको आप लोग इजीली बना सकते हैं। तो देखिए आपको अप्लाई करना है प्रोपोर्शन का रूल। तो हमने अभी पढ़ा था ना कि एक रूल ये वाला अप्लाई होगा, मैंने बताया था product product of mean is equals to product of extremes, या इसी को आप लिख सकते हैं product of middle terms is equals to product of outer terms. तो देखिए ये आपका है, तो इसमें टोटल फोर टर्म्स रहेंगे आपके इस क्वेश्चन में। Product of middle terms means ये आपका मिडिल में है ट्वेंटी एंड थ्री हंड्रेड। तो आपको क्या करना है, पहले तो क्वेश्चन को लिख लेना है ten ratio twenty proportional three hundred ratio six hundred. इसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट ऑफ मीन, तो इनका जो मीन है मतलब मिडिल में इनका प्रोडक्ट करना रहेगा आपको, और एक आपको प्रोडक्ट करना रहेगा प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम। तो आइए कर देते हैं product of means mean twenty into three hundred, और इनका भी आपको कर देना है product of extreme means outer terms. तो आउटर टर्म्स में क्या है टेन इंटू सिक्स हंड्रेड। अब इनका आप मल्टीप्लाई कर दो तो टू थ्री जा सिक्स और ये आपका ट्रिपल ज़ीरो, ठीक है। यहाँ पर भी आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका होगा सिक्स थाउजेंड। तो देखिए दोनों ही आपका जो है वो इक्वल इक्वल वैल्यूज़ आ गए। तब आपको यहाँ पे लिखना रहेगा, एक्चुअली में ये जो है ना ये बाद में लिखना रहेगा जब आप ऐसे प्रोडक्ट कर लेंगे ना उसको उसके बाद। तो यहाँ पे आप लिखना, क्योंकि आपको रीज़न देना है, तो रीज़न यही है product of mean is equals to product of extreme. Product of mean is equals to product of extreme. फिर यहाँ पे आपको लास्ट में नीचे नीचे लिखना रहेगा इट इज़ ट्रू, और जो फॉल्स रहेगा जिसमें product of mean does not equals to product of extreme रहेगा उसमें आपको लिखना रहेगा इट इज़ फॉल्स। तो ये ऐसे बनाना रहेगा। इसी का एक और मेथड है, ठीक है। ये तो हमने जो प्रोपोर्शनल वाला मेथड था ऐसे बना लिए, इसी को आप ऐसे सिंप्लीफाई करके भी बना सकते हैं, ठीक है, जब आपका बोथ साइड इक्वल होगा तो। देखिए मैंने क्या बताया था, ये जो प्रोपोर्शनल में इसको अपॉन में भी लिख सकते हैं ऐसे टेन अपॉन ट्वेंटी, और ये जो प्रोपोर्शनल है इसको इक्वल लिख सकते हैं, ये आपका हो जाएगा थ्री हंड्रेड अपॉन सिक्स हंड्रेड। इन दोनों साइड को आपको सॉल्व करना है, इक्वल आएगा तो ये प्रोपोर्शनल का क्वेश्चन रहेगा और इक्वल नहीं आएगा आपका बोथ साइड तो इट इज़ नॉट प्रोपोर्शनल लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये ज़ीरो और ये डबल ज़ीरो थ्री वन जा थ्री टू जा, ये वन बाई टू और ये भी आ जाएगा one by two, both side equal है। तब इस कंडीशन में हम लिखेंगे इट इज़ प्रोपोर्शनल। ठीक है बच्चों, या जो इससे पहले वाले ये जो वाला जो रूल से बनाए थे हमने, product of mean is equals to product of extreme से बनाना है। अब बाकी सारे क्वेश्चन को हम इसी रूल से बनाएंगे क्योंकि इसमें कैलकुलेट करने में काफ़ी टाइम लग जाता है बच्चों। तो देखिए फर्स्ट तो आपका हो गया क्लियर। अब देखिए अब आते हैं सेकेंड नंबर में। तो सेकेंड यहाँ पे है आपका 22 into sixty six proportional to sixty six ratio 22। आपको ये मिडिल टर्म्स का मल्टीप्लाई कर देना है और ये आउटर टर्म्स का मल्टीप्लाई कर देना है। तो देखिए मिडिल टर्म्स में क्या है, 66 इंटू सिक्सटी सिक्स और आउटर टर्म्स में 22 इंटू ट्वेंटी टू। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेंगे, 66 का 66 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका 4356 के इक्वल हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा 484 के इक्वल। ठीक है, आपका बोथ साइड इक्वल है क्या, नहीं है, तब आप लिखेंगे इस कंडीशन में product of mean does not equals to product of extreme, और ये आपका हो जाएगा it is, it is false, it is ये फॉल्स, तो ये आपका ये फॉल्स हो जाएगा। अब आइए बच्चों हम ऐसे ही हम आगे के भी क्वेश्चन देख लेते हैं वन बाई वन। तो आइए देखते हैं थर्ड। तो थर्ड है आपका 25 ratio 65 proportional to 1 ratio 3, product of middle terms and product of outer terms, या प्रोडक्ट ऑफ मीन भी लिख सकते हैं या इसको कह सकते हैं हम प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम। तो प्रोडक्ट ऑफ आपका देखिए प्रोडक्ट ऑफ मीन क्या हो जाएगा 65 इंटू वन, तो ये तो आपका हो जाएगा 65 के equal, and product of extreme 25 into 3 करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 75। देखिए 75 और 65 क्या इक्वल है, नहीं है इक्वल, तो यहाँ पे आपको लिख लेना रहेगा फिर से product of mean does not equals to, does not equals to, does not equals to product of extremes. ठीक है बच्चों, तो ये हमने यहाँ पे टोटल 3 हो गया यहाँ पे। अब और आगे का देख लेते हैं जो कि आपका सेवेंथ नंबर का। तो सेवेंथ नंबर में देखिए यहाँ पे है क्या क्वेश्चन में, 34 ratio 136 proportional to 45 ratio 180। आपको क्या करना है, प्रोडक्ट ऑफ मीन निकाल लेना है and product of, product means होता है मल्टीप्लाई करना है ना, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन क्या हो जाएगा आपका 136 into forty five and product of extreme हो जाएगा 34 इंटू 108। तो 136 का हम मल्टीप्लाई करेंगे 45 से तो आपके पास आंसर आ जाएगा 16 टू ज़ीरो और इसका भी आप मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सिक्स टू ज़ीरो। तो देखिए बोथ साइड आपका इक्वल है, तो उस कंडीशन में आपको लिखना रहेगा product of mean is equals to product of extremes and it is true. तो इस कंडीशन में ये आपका ट्रू हो जाएगा। फिर आइए बच्चों देखते हैं टेंथ नंबर का। तो यहाँ पे टेंथ नंबर में आपका क्या है, देखिए टेंथ नंबर में thirty three ratio eleven proportional to one thirty three ratio one one one. Product of mean and product of, product of extreme आपको निकाल लेना है, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ मीन मीन्स हो जाएगा eleven into one double three और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम हो जाएगा thirty three into triple one. तो eleven into one hundred thirty three करेंगे तो ये आपका इक्वल हो जाएगा वन फोर सिक्स थ्री के, और thirty three into one hundred eleven करेंगे तो ये आपका इक्वल हो जाएगा थ्री डबल सिक्स थ्री के। तो देखिए ये क्या इक्वल है, नहीं है, तब हम लिखेंगे यहाँ पे product of mean does not equals to product of extremes, और यहाँ नीचे में लिखना रहेगा it is false. अब आइए बच्चों इसमें से लास्ट देख लेते हैं, बाकी जो क्वेश्चन हमने यहाँ पे नहीं लिया है ये आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा, तो इसको आप लोग ज़रूर बनाइएगा। अब देखते हैं ट्वेल्थ नंबर का, तो जो कि यहाँ पे आपको देखिए शायद किसी बुक में सेवेंटी फाइव और किसी में फिफ्टीन है, तो एक्चुअली में इसको फिफ्टीन कर लेना है, ठीक है बच्चों। अब आइए देखते हैं, तो यहाँ पे आपका जो ट्वेल्थ नंबर में है fifteen ratio one fifty proportional to three ratio eighteen. क्या करना है आपको, प्रोडक्ट ऑफ मीन निकाल लेना है। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन की प्लेस में है वन फिफ्टी इंटू थ्री और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम में है fifteen into eighteen. One fifty into three करेंगे तो ये आपका हो जाएगा फोर फोर फिफ्टी और फिफ्टीन इंटू एटीन करेंगे तो ये आपका हो जाएगा टू सेवेंटी। तो देखिए आपका बोथ साइड इक्वल नहीं है, उस कंडीशन में आपको लिखना रहेगा product of mean does not equals to product of extremes It is false. Following groups are the proportional. If they are not proportional, is it possible to change their order and make them proportionate by rearranging them? For which group even this cannot be, can't be done. ठीक है, आपको क्या करना है, ये बहुत सारे ग्रुप्स हैं, कुछ क्वेश्चन हमने लिया है इसमें टोटल वन से लेकर इलेवन तक के कुछ क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसमें से हमने कुछ ग्रुप ले लिए हैं। आपको क्या करना है, जो आपका प्रोपोर्शनल वाला जो आपने रूल पढ़ा है बच्चों, उसी के अकॉर्डिंग इसको चेक करना है। पहला कंडीशन ये है, तो वो उसमें सेटिस्फाई हो जाएगा प्रोपोर्शनल, तो उसको डायरेक्टली आप लिख सकते हैं it is proportional. But नहीं होगा तो आपको क्या करना है, ये जो इन जो नंबर्स हैं ना, इनको आपको रीअरेंज कर लेना, चेंज कर लेना है। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो देखिए फर्स्ट वाला क्या है आपका यहाँ पे four eight sixteen and thirty two. तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था, product of product of mean is equals to product of extreme. तो देखिए मीन के प्लेस में क्या है यहाँ पे, प्रोडक्ट ऑफ मीन ये है और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम में है फोर इंटू थर्टी टू। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, फोर इंटू सॉरी ये आपका हो जाएगा eight into sixteen product of mean and is equals to four into thirty two, ये आपका हो जाएगा, ये प्लेस में है प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम के। अब इसको आपको मल्टीप्लाई कर लेना है, एट इंटू सिक्सटीन करेंगे ये आपका हो जाएगा वन ट्वेंटी एट और ये भी आपका हो जाएगा वन ट्वेंटी एट। तो इसमें तो आपको ऑर्डर वगैरह चेंज करने की ज़रूरत नहीं हुई, तो ये आपका क्या हो जाएगा प्रोपोर्शनेट का क्वेश्चन। बट आप इसको आप ऐसे लिखना भी रहेगा, therefore four ratio eight proportional to sixteen ratio thirty two, और यहाँ पे आपको लास्ट में लिखना रहेगा प्र प्रोपोर्शनल। ठीक, तो ऐसे बनाना रहेगा। अब आइए कुछ और देख लेते हैं इसमें से, जो कि है आपका थर्ड नंबर का। तो जो जो हमने क्वेश्चन यहाँ पे नहीं लिया है ये आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा बच्चों, आपको बनाना रहेगा। अब आइए देखते हैं थर्ड नंबर का। तो थर्ड में यहाँ पे four four six eighteen and twelve. First condition में पहले जो आपका रूल है उसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। Product of product of mean and product of extreme. Product of mean six into eighteen and product of extreme means हो जाएगा आपका फोर इंटू ट्वेल्व। तो देखिए आपको क्या करना है, सिक्स इंटू एटीन कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा वन ज़ीरो एट के इक्वल, और फोर इंटू ट्वेल्व कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा फोर्टी एट। तो इस कंडीशन में अभी ये इक्वल नहीं है, तो यहाँ पे आपको लिखना रहेगा not not proportional. But आपको करना क्या है इसमें इंटरचेंज, आपको बोला गया ना इसमें आपको पोजीशन को चेंज करके भी बना लेना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे इंटरचेंजिंग the position of, आपको क्या करना है, ये फोर और सिक्स का जो पोजीशन है ना इसको चेंज कर देना है। मतलब फोर आ जाएगा सिक्स की प्लेस में और सॉरी फोर आ जाएगा सिक्स के प्लेस में और सिक्स आ जाएगा फोर के प्लेस में। तो यहाँ पे आपको लिखना रहेगा interchanging the position of four and six, ये दोनों एज it is रहेंगे लास्ट के, ये स्टार्टिंग के चेंज हो जाएँगे, ठीक है। जो पहले फोर और सिक्स थे उसको आप लिखना सिक्स फोर और ये आपका एटीन और ट्वेल्व एज it is. अब आपको फिर से इसको चेक करना है, आप क्या करेंगे, product of mean and product of extreme find कर लेना है, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन मतलब आपका हो जाएगा four into eighteen and product of extreme हो जाएगा सिक्स इंटू ट्वेल्व। तो आपको करना क्या है बच्चों, फोर इंटू एटीन करेंगे तो ये आपका हो जाएगा सेवेंटी टू और सिक्स इंटू ट्वेल्व करेंगे तब भी आपका ये हो जाएगा सेवेंटी टू के इक्वल, ठीक है। तो बोथ कंडीशन आपका इक्वल आ गया। तो इसमें आपको लिखना रहेगा therefore six ratio four proportional to eighteen ratio twelve और यहाँ पे आपको लिखना रहेगा प्र-, प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो ऐसे जिसमें पहले फर्स्ट में फर्स्ट टर्म्स में आपका आंसर नहीं आएगा तो उसमें आपको इंटरचेंज कर लेना है, फिर आपको आंसर लाना है। तो एक और देख लेते हैं यहाँ पे आपका जो नेक्स्ट है आपका, जो कि यहाँ पे लिया गया है फिफ्थ नंबर का। तो देखिए फिफ्थ नंबर में है क्या बच्चों, यहाँ पे eleven twenty two eighty eight and forty four. First step में आपको इसको पहले सॉल्व करके चेक कर लेना है, इसी में आंसर आ जाएगा तो आपको इंटरचेंज करने की ज़रूरत नहीं होगी, और उस इसमें भी नहीं आया तो पहले इंटरचेंज कर लेंगे then answer लाएंगे। तो देखिए ये आपका हो जाएगा प्रोडक्ट ऑफ मीन, मीन के प्लेस में ये एंड प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन मीन्स हो जाएगा twenty two into eighty eight and product of extreme में हो जाएगा इलेवन इंटू फोर्टी फोर। तो ट्वेंटी टू इंटू हम एट्टी एट करेंगे तब आपके पास आंसर आ जाएगा वन नाइन थ्री सिक्स, और इलेवन इंटू फोर्टी इलेवन इंटू फोर्टी फोर करेंगे, इलेवन इंटू फोर्टी फोर करेंगे तब आपका आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, फोर और ये फोर कैरी हुआ, फिर इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर और ये फोर, तो ये आपका हो जाएगा फोर्टी एट, तब आंसर ये आ जाएगा। तो देखिए इस कंडीशन में आपका इक्वल आंसर नहीं आया, तब आपको करना क्या है, इंटरचेंज कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फिर से लिखना रहेगा, इसके आगे का ये लिखेंगे इंटरचेंजिंग द पोजीशन ऑफ, अब यहाँ पे 11 और 22 को चेंज कर देना, 11 एंड 22। आपको क्या करना है, ये 22 11 की प्लेस में और 11 22 के प्लेस में आ जाएगा, तब आपका क्वेश्चन ये हो जाएगा 22 11 88 एंड 44। अब देखिए product of mean and product of extreme, तो प्रोडक्ट ऑफ मीन आपका क्या हो जाएगा 11 into eighty eight and product of extreme हो जाएगा 22 इंटू ट्वेंटी टू इंटू फोर्टी फोर, ठीक है। तो 11 इंटू एटी एट करेंगे तब आपके पास आंसर आ जाएगा 968 और इसका भी आपका आंसर आ जाएगा 968। तो देखिए बहुत कंडीशन में ये इक्वल आंसर आ गया, तो यहाँ पे हम लिखेंगे therefore 22 ratio 11 proportional to 88 ratio 44 और यहाँ पे आपको प्रोपोर्शनल लिखना रहेगा, ठीक है। तो बाकी के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है इसको भी आपको ऐसे ही बनाना रहेगा, जिसमें नहीं बनेगा उसमें इंटरचेंज कर लेना और फिर आपका आंसर आ जाएगा बच्चों। बट ये जो लास्ट वाला है इलेवेंथ नंबर का, इसको भी देख लीजिए, इसको भी आप जब चेंज करके बनाएंगे ना तो इसमें किसी भी कंडीशन में आंसर आएगा ही नहीं प्रोपोर्शनल। देखिए यहाँ पे बना लेते हैं एक बार 5 7 9 एंड 13। तो फर्स्ट कंडीशन में product of mean and product of extreme find कर लेंगे। प्रोडक्ट ऑफ मीन हो जाएगा ये एंड 5 इंटू थर्टीन। तो देखिए सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री हो जाएगा और ये हो जाएगा 65। तो देखिए इस कंडीशन में इक्वल नहीं है। फिर आपको क्या करना है, इनका पोजीशन चेंज कर देना है। 5 और 7 को चेंज करते तो देखिए यहाँ पे साइड में बना रहे हैं ना आगे का, 5 और 7 को चेंज करके बनाते तो ये पहले 7 फिर 5 फिर 9 फिर 13। तो product of mean and product of extreme, तो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स मतलब 5 इंटू नाइन और ये आपका हो जाएगा 7 इंटू थर्टीन। तो ये तो आपका हो जाएगा 49 और ये आपका हो जाएगा नाइन्टी वन, सेवन, थर्ट, थर्टीन सेवन जो होता है आपका नाइन्टी वन, थर्टीन सेवन जो आपका शायद नाइन्टी वन। तो देखिए ये भी आपका इक्वल है नहीं, तो इस कंडीशन में भी ये नॉट प्रोपोर्शनल हो गया। एक और कंडीशन ये है, पहले करना क्या है, पहले तो ऐसे स्टार्टिंग में इसमें आपको बना के देखना है क्या वो प्रोपोर्शनल है, तो इसके अकॉर्डिंग ये प्रोपोर्शनल नहीं थे। फिर आपने सेवन और फाइव को चेंज करके बनाया, इसमें भी नहीं आया। फिर एक और कंडीशन है आपको, आपको क्या करना है, थर्टीन और नाइन को चेंज कर देना है, ठीक। फाइव और सेवन सेम रहेंगे, फाइव सेवन थर्टीन पहले आ जाएगा फिर नाइन आ जाएगा। अब इनका और इनका वैल्यू निकाल लेंगे, तो सेवन इंटू थर्टीन और फाइव इंटू नाइन निकाल लेंगे। तो देखिए हम्म, तो इस कंडीशन में भी आपका आंसर नहीं आएगा इक्वल। तब ऑल कंडीशन में आपका इक्वल तो आंसर आया ही नहीं बच्चों, तो इसलिए इसको आप लोग डायरेक्टली लिख सकते हैं they are not proportional, they are not proportional.